सब्सक्राइब कीजिए AmazingFacts BTI चैनल को, बेल आइकन प्रेस करिए लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए।
Hello guys, welcome to my YouTube channel. आज हम बात करने वाले हैं कि आप अपना बैंक का अकाउंट, किसी भी बैंक का अकाउंट किसी दूसरी स्टेट है, दूसरी सिटी में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। दोस्तों, कई बार हमें लंबी लंबी लाइन में, बैंक की लाइन में लगना पड़ता है और हमारा टाइम वेस्ट होता है। तो अब हम उसी चीज़ पर बात करने वाले हैं कि आप अपना Bank Account किसी भी स्टेट या किसी भी सिटी में कैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं। ये दिक्कत हमारे भाइयों को, उनको सबसे ज़्यादा आती है जो किसी प्राइवेट सेक्टर में जॉब कर रहे हैं और उनकी ट्रांसफ़र किसी दूसरी स्टेट या दूसरी सिटी में कर दी जाती है। तो दोस्तों आओ चले वीडियो शुरू करते हैं। तो आपको अब क्या करना है, आपको जिस बैंक में आपका खाता है उसका आपने ऐप डाउनलोड कर लेना है प्ले स्टोर से। मेरा तो axis बैंक में खाता है तो मैंने axis बैंक का ऐप डाउनलोड कर रखा है। इसमें आपको इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद क्या होगा, ये आपसे आपका डेबिट कार्ड नंबर मांगेगा। ठीक है दोस्तों, इंटरनेट बैंकिंग शुरू करने के लिए ये आपका डेबिट कार्ड नंबर मांगेगा या यूज़र आईडी मांगेगा। आपके पास एटीएम कार्ड तो होगा, उसका एटीएम कार्ड का नंबर भर के सीवीवी नंबर और मंथ और एक्सपायरी डेट ईयर भर के वहाँ पर फिल कर देना और आपको एक ओटीपी आएगा। ओटीपी फिल करने के बाद आपकी नेट बैंकिंग शुरू हो जाएगी। उसके बाद आपको क्या करना है, लॉगिन होने के बाद आपको एक इस तरह का इंटरफेस आएगा। उसके बाद आपको थोड़ा सा स्क्रॉल डाउन करना है। स्क्रॉल डाउन करने के बाद आपको यहाँ सर्विस का ऑप्शन आएगा। दोस्तों ये नहीं है कि मेरा axis बैंक है इसमें इस तरह का सिस्टम है, ये सभी जितने भी ऐप है, प्राइवेट बैंक है या सरकारी बैंक है, उनका 19-21 का फ़र्क होता है, लेकिन सारे इस तरह के जो भी इसमें डेकोरेशन वगैरह की है, जो भी इसमें जिस तरह से ऐप वगैरह सेटिंग की हुई है, वो सारे सबके सेम ही होते हैं। तो आपको क्या करना है, आपके फ़ोन में एक सर्विस का ऑप्शन आ रहा होगा जहाँ से अपने चेक भी अप्लाई कर सकते हैं, अकाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं, credit card, debit card new apply कर सकते हैं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पर अकाउंट का ऑप्शन है, ये आपको दिख रहा है, इस पर अकाउंट के ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है। इसको ओपन करने के बाद आपको एक ट्रांसफ़र अकाउंट का ऑप्शन दिखेगा, उस पर आपको क्लिक कर लेना है। उसके बाद आपको क्या करना है, यहाँ पर अकाउंट का ऑप्शन फिर से आपको दिख रहा है, इस पर क्लिक कर लेना है। इसको ओपन करने के बाद नीचे फिर ट्रांसफ़र अकाउंट का ऑप्शन है, इसको आपने ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद ओपन करने के बाद आपको इस तरह का ऑप्शन आएगा कि आपका जो ये एड्रेस है वो बिल्कुल सही है, जो आपने बैंक में दिया है क्या यही है। अगर आपका गलत है तो आप अकाउंट ट्रांसफ़र ना करें, आपका यही एड्रेस है तो आप करेक्ट पर क्लिक कर दें। इसके बाद आपका अकाउंट मांगेगा तो सिलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद आपको सिलेक्ट स्टेट, स्टेट में सिलेक्ट, तो आप भी जौन सी स्टेट में रहते हैं वो अपनी स्टेट सेलेक्ट कर लें। तो मैं, तो मैंने सिलेक्ट जो अपनी स्टेट है सेलेक्ट कर ली है। उसके बाद सिलेक्ट सिटी, सिटी आपने सेलेक्ट कर लेनी है। सिटी सेलेक्ट करने के बाद आपको इस तरह का ऑप्शन आएगा, आपको फिर ब्रांच के लिए वो करनी है, सेलेक्ट करनी है। आपको फिर ब्रांच सेलेक्ट करनी है। ब्रांच सेलेक्ट करने के बाद आपको जिस भी ब्रांच में ट्रांसफ़र करना है वो ब्रांच सेलेक्ट कर लेनी है। जैसे मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ। उसके बाद को टर्म्स एंड कंडीशन का ऑप्शन है, इसको क्लिक कर लेना है। क्लिक करने के बाद आपको प्रोसेस दबा देना है। प्रोसेस के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद आपको दिख रहा है your request to transfer your account will be process in two working days. दोस्तों, ये आपका दो दिन के बाद आपका अकाउंट जहाँ पर भी आपने ट्रांसफ़र किया है वहाँ पर ट्रांसफ़र हो जाएगा। दोस्तों, इस तरह से हम अपना आसानी से लंबी लाइन में लगे बिना अकाउंट ट्रांसफ़र कर सकते हैं।